हर्याना के नेलों के बारे में और यह पार्ट टू रहेगा इसी वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा थोड़ा सा बड़ा पार्ट रहेगा ओविसली और कल का जो था वो 20-20 मिनट का था जिसमें कुछ ही डिस्ट्रिक्ट हम कवर कर पाई थे आज का वीडियो में सोच तो रहे और यहां पे जो फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट रहेगा हमारा वो रहेगा पानिपत बहुत स्पीड से करेंगे ओविसली यही ने पड़े होती है तो थोड़ा सा गो थू कर रहा होता है आप एक बार निकाल दोगे अपनी नजरों के सामने से तो पेपर से पहले एक बार रिव बोली जगए पर यहां पर चैत्र माता का मेला लगता है अबरिसली चैत्र महीने में लगेगा लगेगा कलंदर की मजार पत हैं थी पताय के पानिपत में वैसे भी बहुत सारी मजार ने बढ़ावर लगया था जब इब्याहिम लोडी को हरा है तो तो महां पर कापी सारी पाथरी मादा मेला पानिपत के अंदर ही एक गाउं है पाथरी अगर आप गए हो संभालका से पानिपत की तरफ तो पाथरी गाउं है पाथरी स्थान पर चैत्र महीने में और आसाड महीने के प्रतेक बुद्वार को ये मिला लगता है पानिपत में यहीं है जो लगते हैं उसके बाद मैं आगे चलती हूं भिवानी में हम कल कर चुके थे हिसार जीन फतिहबाद यवना नगर पंच्छुला अंबाला ऐसे कुछ दिस्ट हम कर चुके थे और इसके बाद मैं आगे चलती हूं भिवानी में आप जल्दी जल्दी करने की कोशिश कीजिए न क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा लंबग एक सवा गंटे का अगर मैं बहुत अराम से करा हूंगी तो तो मैं यहां पे लिखर दे रही और यह हम पढ़के में आएं दशेरे का मिला कई जगे पे लगता है और यह एक फिक्स्ट डे है आपका विजय दश्मी के दिन जो विजय दश्मी आती है दशेरे वाली उसके दिल लगता है नाग बाबा का मिला लगता है यहां पे नाग बाबा का मिला यह जो मेला लगता है यह आपके भिवानी में नवराज गड़ एक जग्या है यहां पे लगता है नवराज गड़ में और यह लगता है भिवानी के लोहारू नामक जग्या पर नेक्स अगर में बात करू만 सती मेला शती का सम्कों पता है भाई शिवजी की जो थी या फिर पार्वती जो थी çवह सती माता का ही रोप दूसरे जनम में पैडा होई थी यह इन्होंने सती हो गई थी क्योंकि शिवजी बभवान Block सी विवार करना जाते थी तो सती मेला जो है यह आपका भादवे के महिने में अभी जो आएगा सामन के बाद भादर पद में शुक्ल पक्ष की पंचमी को ये लगेगा और ये लगेगा गाउं है वहाँ पे खरक में ठीक है जी आगे लगता है बाबा खेडे का मेला ये मैं भिवानी के लिख दे रही हूँ जल्दी जल्दी करियेगा बाबा खेडे का मेला ये लगता है आपका जो अग रक्षा बंदन आएगा न रक्षा बंदन वाले दिन रक्षा बंदन के दिन जगह है यहाँ पे एक नौरंगा बाद यहाँ पे लगेगा बाबा खेड़े का मेला सिर्फ वो चीज़ करा रही हूँ जो कुछ डिफरेंट है या स्पेसिफिक है otherwise आपसे सिर्फ इतना ही पूछेंगे बाबा खेड़े का मेला लगता है नाग बाबा का मेला का लगता है जगह के नाम बहुत हाडली पूछेंगे और ग्रुप D में तो बहुत ही कम है लेकिन CET मेंस में क्योंकि कॉम्पेटेशन जादा है तो हो सकता है अगर पेपर टक बना तो वो कुछ भी पूछ सकते हैं उठा के आप सब्सक्राइब को पता है को पूछ मासी का मेला यह पन्वासी के लो पूछ आप पूछा है जो लास इंपोर्टेंट है उनको बस एक बदेखेजिए जो फड़ा इंपोर्टेंट है जो पहले पूछे गए हैं उनको हम मुंगी या मुंगी पा का मेरा यह पूछा गया है और प्रिवियस यह अगर आप करोगे मोटेस लगाओगे तो आपको पता दी होगा बस एक बाद जाने के यह भ्युवानी में लगता है और मुंगी पा जो है बाबा उनकी पूजा होती है आप एक बार स्क्रीन शोट ले लिजी विवानी डिस्ट्रिक्ट का फिर आगे चलते हैं आगे चलते हैं और महेंदरगट डिस्ट्रिक्ट को कवर करते हैं अब पार्थ करेंगे महेंदरगट डिस्ट्रिक्ट राजिस्थान से सेमा शीये करता है यहां पे सबसे पहले और सबसे इंपोर्टेंट धोसी का मेला धोसी की पहाड़िया कितनी बार पूछी गई है बाबा चमवन का रिच्ता सम्मंद कहां से है ये हम सभी को पता होना चीए चमवन जो रीशी है वो यहां डोसी की पहाड़ियों से सम्मंदित है डोसी का मिला लगता है डोसी की पहाड़िया भी एलते है हरियाना का दक्षिरतम भागे फिर है यहाँ पे बाबा भिलाई नाथ का मिला ये तो पता है महंदर गड में लगता है ये लगता कहाँ पे है महंदर गड के नांगल गड में नांगल गड़ नामक जगय है और ये लगेगा भाग्रपद के मुस्ली जो मेले है वो भाग्रव या श्रामण में ही लगते हैं या पर चैत या असाड में क्योंकि देखो भाग्रव और सावन इस समय धानों की रुपाई की जाते हैं नई फसल के आगमन पर ये मेले लगते होंगे और जो चैत और असाड है गेमों की कटाई होती है तो वह उसके उसपे तो मोस्कीना ये थोड़ा सा रपो रिलेट करते चला करो फसलों के लिए भी ह तो ग्रद्ध्पद्र के महीने के शुक्ल पक्ष में है एक शुक्ल पक्ष में एक प्रिशन पक्ष है तीज का मेला यह पढ़ी देजकर Jurman यह लगेगा आपका एक तो लगेगा नार्नोल में महिंदर घड़ के नार्नोल में यह तो जगे हो गई लगेगा गब यह श्रावन मास के जो भी चल रहा है श्रावन का महीना उसकी श्रावन मास की शुक्लत तृत्या हूँ नेक्स्ट लगता है यहां पे शिवजी का मेला और यह तैजरे लगेगा पानी पत्में मी लगेगा शिवजी का मेला शिवजी का मेला लगता है आपका श्रावन महीने की अभी जो श्रावन महीना चल रहा है श्रावन महीने की यह लगेगा क्रिशन पक्ष की त्रियोगशी क ठीक है ओके और ये गाउं है महिंदर गड़ का बागोत बागोत गाउं में फिर आपका लगेगा भूरा भवानी का मेला भूरा भवानी जो मेला लगेगा वो लगेगा बैसाथ महिने की नौवी को अब बैसाथ का महिना कौन सा होता है वो सोचो फागुन चैत वसाथ होता है न ये वही है फागुन मार्च चैत अपरेल बैसाथ मै हनुमान जी का मेला लगता है आपे ये मेला लगेगा आपका नार्नोल में ठीक है नार्नोल के दोचाना गाउं में नार्नोल याद रफ लिजीगा नार्नोल में लगेगा दोचाना गाउं है चैत्र महीने की शुकल पक्ष्टो स्क्रीन शॉट ले लिजिएगा महिंदरगड़ का पर नेक्स्ट कवर करेंगे गुरुग्राम गुरुग्राम में खापी सारे पेले लग दे हैं जिस टेके स्क्रीन शॉट अप दिस्क नाव गैना रिमूव नेक्स्ट आजी गुरुग्राम गुरुग्राम भी सबको पता है वही शीतला माता का मंदर है जिनके हैड हमारे घुपेंदर से बहुत हैं और सारा जितना भी पैसा अगर आप दान देते हो तो वह तर्स्ट में जाता है वह सारा मनओरलाल खतर जीकि having जाएगा वह उस पैसे को उसी मंदर में लगाते हैं और लगाते हैं ये मेला कब-कब लगता है जान रखेगा ये चेत्र और आसाड एक तो चेत्र महीना एक साड का महीना प्रतेख सोमवार को जितने भी सोमवार आएंगे आप गए होगे गुर्दाओं वाली माता पर ये वही नहीं गुर्गाम वाली माता पे जाते है न, ये वही माता है नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो बुद्धो माता का मेला बुद्धो माता का मेला ये जो मेला लगेगा ये लगेगा आपका मार्च महिने में मार्च में और प्रतेग सक्ता को हर सक्ता दिन नहीं दिया हुआ था हुई और गुड़गाव में एक जगे है मुबारिक पुर वहाँ पीलगेगा इसके लाहां मेरको तो नहीं लगता कि आपके कोई मेले से क्वेस्चन चूटा हो गया फिर भी अगर आपका ऐसा है कि आपके भी नोट्स बने हुए है मेरी तरह कोई नोट्स बनाए हुए है और बहुत ही समझ नहीं आएंगे तो मैं उन्नी में इसे लिखवा रही हूँ अगर ऐसा है कि एक आदा मेर से रह गया तो आप बता सकते हैं नेक्स से चलते हैं यहाँ पर महदेव मेला महदेव कहलो शिपजी मेला कहलो तो महदेव का भी मेला लगता है और यह लगेगा हमारा इच्छापूर नाम की एक जगे है इच्छापूर स्थान पे लगेगा और यह लगेगा एक तो फागुन के महीने में एक आपका श्रामण मास हुए है कब शुक्ल पक्ष की एक तो चतूर दशी को 14 बोलते हैं चतूर दशी को और एक आपकी पुर्णे मा जिसे पणवासी बोलते हैं दोनों आगे पीछे रहते तो दो दिल लगेगा गोगा नौमी का मेला हर जगे मिलेगा हर मतलब मेली सबी डिस्ट्रिक्ट में गोगा नौमी का मेला जान रखेगा वही है भादरपद महीने की नौमी को जगे का नाम याद रखेजे भादरपद महीने की नौमी को जगे का नाम में लिपाते हूं इसलामपुर नामक जगे बे गोडगाओं में इसके अलावा यहां पे लगता है बुढ़ी तीज का मेला क्या लगता है बुढ़ी तीज का मेला ये कहा लगेगा ये लगेगा आपका ये तो ये मुस्लिम समाज के लोग इसको मनाते हैं बुड़ी तेज के मेले को तो ये लगेगा आपका भादरपद महीने की भादरपद महीने में शुकल पक्ष की जो तृत्या होगी ये पॉइंट ध्रान रखना ये मेला मुस्लिम समाज के लोग मनाते हैं या लगाते हैं मुस्लिम संपरदाय के जो लोग होते हैं वो भी इसमें इंवल्व रहते हैं उनका में कॉंट्रिजिशन होता है आगे चलते हैं दो ती लोग हैं गुरुग्राम से आगे चलते हैं मैं इरेश कर रही हूँ गुरुग्राम के ही है तो पहला है आपका भगद पूरण का मेला भगद पूरण मल इनका मेला इसमें क्या है एक तो ये की पूरण मल जी की पूजा होती है और ये गुरुग्राम के कासन नमक जगया पर लगता है कासन स्थान पर बस इतना यादत लगता है शहा चोखा खोरी का मेला ये क्या मेला है ये मुस्लिम संपरदाय का मेला है आपरेल में लगता है वही इनका मेला इसमें क्या है एक तो ये की पूरनमल जी की पूजा होती है और ये गुरुगराम के कासन नामक जगया पर लगता है कासन स्थान पर बस इतना याद रतना है शहा चोखा खोरी का मेला ये क्या मेला है ये मुस्लिम संपर्दाय का मेला है एप्रेल में लगता है वह Cette वो इसको मनाते है गुरु गुरा में एक मेला ओर रह गया है वही हमारा महादेव कहलो शिद्जी कहलो तो शिद्जी का मेला भी लगता है हाँ पर कब लगेगा सभी को फता है शिद्जी का मेला लेकिन यहाँ पर लगेगा हमारा परवरी महा में गुरु गुरा में के पुन्हाना जगया पर पुन्हाना जगया है एक सक्रीन शोट लेजिएगा इनका और पिर आगे बढ़ते हैं परिदावाद हट जाते हैं परिदावाद लंबा वीडियो जाएगा लेकिन एक बार में ही खतम हो जाएगा परिदावाद में बात करें कौन कौन से मेरे लगते हैं आपे परिदावाद में एक मेला लगता है आपका बल्देव छट का मेला ये मेला लगेगा भादर पद के शुक्ल पक्ष की नौमी और दश्मी को कि ये मेला जो है यह किसको समर्पित है ये बल्रामगड में लगता है तो थोड़ां कालका देवी का मेला कालका में भी लगता है पंच्कुला में उन्हें पढ़ा तहीं यह लगता है मोहाना एक जगह है चैत्र महीने की शुक्ल पक्षमे को कब अस्ठमी वाले बिनी अच्क कि नवरात्र होते हैं न तभी लगता है कैम अठ्रल में नवरात्र अनश्च्क लगता है और वह AMY यह श्री क्रिशन जी के उस पर है और यह लगता है गादरपन पर एक चीज़ है यह तो देखो यह लिख लीजीगा क्रिशन पक्ष की अस्ठुमी को और दूसरा इसमें इंपोर्टेंट जो चीज़ है इसमें पहलवानों का दंगल आयोजित होता है यह चीज़ वह सब्कता है यह वाली लाइन देबे तो पता हमना चीज जनमाश्चुमी का मिला गुरू फरिदबाद की बाद है नेक्स्ट है आपका गोगा पीर ये वही गोगा नुमी वाला ठीक है पीर की पूजा होती है शड़ियों का निर्टे होता है ये वही वाला मिला है ये लगता है आपका भादरपद महीने में शुक्ल पक्ष की नौमी को शुक्ल पक्ष की नौमी को बहबलपुर में कुछ नाम अभी भी ऐसे रहते हैं जिनको चेंज करने की ज़रूरत है चलिए आगे स्क्रीन्शोट ले जी मैं आगे ने कोई रेज टेर्रियम पर परिदावाद से कापी सारे मेले हैं अभी में नेक्स्ट है हमारा फूल डोर मेला ये चैत्रपक्ष की द्वित्या को लगता है फूल डोर मिला इसके अलावा फरिदावाद में लगता है बाबा उदास नात का मिला मत करो कि बही चैत्रपक्ष की इसको लगता है आप सिर्फ ये करो बाबा बक्षी नात की नात फिर लगता है आपका बाबा उदास नात का मेला बाबा पहले ही उदास है ये लगता है आपका सिर्थ बाबा की समाथी अलावल पूर में अलावल पूर एक जगे है आपे परीदाबा तो याद रखना हिए परिदाबा की परीदाबा ने लगता है सिर्थ बाबा की समाधी पर शूरज्ज गुंड मेहला सबकों बता है फरवरी में लगता है बहुत सालों से लगता आ रहा है और ये एक स्कृतिक मेला mortal इसमें शिल्प कार आते हैं अपनी कलाका पर दर्शन करते हैं ये प्रेटेकों को आकरशित करने के लिए इस का आयोजन किया जाता है तो ये सुरजपुंड मेला है इसको अलग से डिटेल से पढ़ लेंगे एक है आपका कार्तिक सांसकटिक मेला वहीं कल्चुरल की बात हुई है तो ये इसमें जो कॉइंट है याद करने का वो एक तो ये है कि ये बललवगड या बल्रामगड में लगता है दूसरी बात ये है कि ये हर्याना प्रियेटन विभाग के द्वारा तुरिजन जो मारा डिपार्टमेंट है वो इस मेले का आयुजन करता है हर्याना प्रियेटन विभाग और तीसरी बात कि ये प्रियेटकों को आकशित करने के लिए है कनुवा का मेला लगता है परीदाबाद में ये एजसेसी ने पूछा भी है तो ये भादरपद महीने में क्रिशन पक्ष की एका दशी हो भादरपद में क्रिशन पक्ष की ग्यास मोलते न जिसे वही एका दशी होती है फिर है हमारा शिम चोदश का मेला शिव 14 मेला ये लगता है हमारा शिवरात्री वाले दिन दो शिवरात्री आती है न जैसे एक अभी आई थी श्रावण में एक आपकी पागुल में आती है वोली के बाद तो ये वही है लेली जीए आज प्रेंशोट फिर आगे बढ़ते हैं रेवाडी की और I think सही दिख रहा है आगे बढ़ते हैं रेवाडी इंपोर्डेंट शहर है हर्याना के इतिवास के हिसाब से बात करें हर्याना जीके का बहुत अच्छा पार्ट कवर करता है और काफी सारी चीज़े हैं यहां पर तो अभी हम मेलों के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले है बाबा सूरजगिरी बाबा सूरजगिरी का मेला जो ज़्यादा इंपोर्टन नहीं है उनका डिस्क्रिप्शन रहने देना ये बाबा सूरजगिरी मेला उसके बाद पीर बाबा मेला बस इतना ही लिखा था पीर बाबा मेला ये रिवाडी के बिकानेर में लगता है उसके बाद है बोगा नोमी, देखो हर जगय वहीं है, ठीक है, तो इसका याद है रफना, ये चैतर के प्रशन पक्ष में धारू लेडा में रेवाडी के धारू लेडा में बसंत पंचमी का मेला, ये वैसे तो फसलों के आघमन पे होता है, नई फसल के आघमन का ये लगता है आपका पो माग फरवरी महीने में या माग महीने की शुक्ल पक्ष के पंजमी को उसके बार लगता है शिवरात्री मिला तो ये लगेगा पागुन में और क्रिशन पक्ष की 13 को ठीक है तो ये ले लिजेगा स्क्रेंशोट फिर आगे चलते हैं ये में है बाबा सुरजगरी का मेला पीर बाबा का मेला गोगा नॉमी का मेला बसंत पंचुई का मेला शिवरात्री मेला नेक्स चलते हैं आगे और रहतत्र को डिस्कस करेंगे एक तो बाबा मस्तनात से बहुत क्या到 everyday और यह बहुत हैश्चया ओनेन नहीं कर सकते हैं मैं गई हूँ यहां पे तो अश्कल बहुं जगया करा ऊघ्यार dimensional और यह परवरी से मार्च परवरी अमार्च में ठीके आ आगे है आपका बाबा जमनादास का मिला बाबा जमनादास का मेला यह लगता है आपको चेत्र महीने की अस्टमी को भालोट एक जगे है रौतक में वहां लगता है शिवरात्री मेला हर जगे लगता देखें शिवरात्री मेला ये किलोई जहां से हमारे मुपंद्र सीग कुड़ा थे महां पर किलोई जहां में तीज का मेला और जन्मास्टमी का मेला तीज का मेला वही श्रावन मास्टमी और जन्मास्टमी का मेला तो तीज का मेला में नहीं लिकरें बहुत कॉमन है और ये लगता है हमारा शुक्ल पक्ष की अस्टमी को भाद्रपद मही में है चीक है? आगे बढ़ती है और नेक्स है हमारा और दीज का मिला लगता है ये श्रावन में शुकलापक्ष में जो अभी चल रहा है श्रावन जी से बोलते हैं तो ये तब लगता है ये उतारीम जी इसमें से यह दो बहुत important है यह बागी common है तो इसको आप secondary रख सकते हैं पर यह prominent है तो यह आपको पता होना चाहिए next आगे चलते हैं sonipat के बारे में screenshot ले लिया होगा sonipat के बारे आप आप करेंगे sonipat में जो prominent या फिर जो paper में बार बार पूछे गए हैं उन मेलों को ही discuss करने sonipat में सबसे पहला मेला लगता है डेरा नगन बालकनात का बहुत famous है अगर कभी गए हो या नहीं गए हो तो मैं बता देती हूं sonipat जिले के रबडा एक तसील है रबडा गोहाना की गोहाना जो तसील है ना हमारी वहांपे उसमें ठीक है यह अगरतना है उसके बाद है नवरात्री देवी का मेला वही हमारा देवी का मेला है यह तो यह लगेगा बहुत इंपोर्टेंट है और काफी फेमोस है और बहुत सारे लोग आते हैं यह यह लगता है खेडी गुजर गाउं में सोनी पत के खेडी गुजर में लगता है और यह लगेगा आपका स्रावण महीने के अंतिम रणी बार को ठीके जी नेक्स है आपका बाबा रामक शहा का मिला बाबा रामक शहा एक सेकिंड रेजिए तो आगे चलते हैं बाबा रामक शहा के मिले में क्या बोला है यह खुबडू में लगता है खुबडू एक जगह है धनौर के पास ही है यह जिन्या भुडू में और यह भी आपका लगता है फागन जो महा है उसकी प्रुने मां ठीकर जिंष प्रुण में टीक्षा अनौर्गमिला वो रहनने दीजिए यह अंत्रसा स्रावाग करें इसको इरेज फिर चलते हैं नुहु की तरफ मेवार्त नुहु ना मदल दिया नुहु में जो मेले लगेंगे एक तो लगेगा शिपजे का मिला और ये लगेगा आपका फरवरी मनीने में फिरोजपूर जिर का नाम के एक जगे है वहाँ ठीक है सेकेंड यहां पर लगता है रामन का मिला रामन का मिला कैलो या विजदश्मी का बात वही है विजदश्मी वाले दिल लगता है फिल लगता है यहां पर राम नौमी वहुआ इनी राम नौमी ड़ी मेला हमारी रॉट है न्यवाल अरा करती है यह सब्सक्रूल्फ कि नॉब मेला पलवल का बात करेंगे, यहां पर इतना कुछ इंपोर्टन है नहीं, सिर्फ यह कै सकते हैं शर्जी का मेला तो नहीं से आप ही अहाद रख सकते हैं पर पलवल जजर और चपकी दादी और जल्दी करेंगे बहुत जल्दी हो जाएगा पलवल की में बात करनी आपे आसपास के ही छेतर है इसलिए मैंने अकॉर्डिंग टू यह रखाया कि भई आम पहले पंचकुला एमना लगर अंबाला कुरुप चेतर करनाल पानी पत सोनी पत ऐसे तो अब पलवल पलवल में कॉनए कॉन कॉन मेले लगे हं एक तू लगेगा आपका सती माता का अभी मने पढ़ा भी था हे लगता का ए लगता है गोडल में अर बस बचर एक पहले लगता है इसके अलावा दाव जी का मेला, दाव जी किसको कहा जाता था सबको पता होगा, बल्राम जी को और कृशन जी इनको दाव कहते थे, तो ये है, ये पल्वल के बंचारी एक जगे है, वहाँ बल्राम जी के लिए, रक्षामन दिन का मेला है यहाँ पे, और जो हम वहाँ पे बढ़ा हमने, ये जो है, ये इसलिए खास है, एक तो ये श्रामन मास की पुर्णे मा को लगता है, पुर्णे मा, फर्वासी जी से कहते हैं, दूसरा ये पंचवटी में लगता है, पल्वल में एक पंचवटी नामक जगें है, औरना ये जो है, हमारे जो पांडवों थी ना, पांच पांडवों, उनके आगमन के लिए ये फेमस है, नेक्स्ट मैं यहां पे लिख दे रही हूँ दब दब चर्खी दादरी, आप पल्वल का देख लेजी, नोट कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी वात है, और अदर्वाइस आप स्के ही शोट ले सकते हैं, चर्खी दादरी ने, एक तो यहां पे दशेरे का, जो की विजय दश्मी के दिन लगेगा, एक यहां पर जनमास्टमी का, जो की श्रामनी महीने में अस्टमी को लगेगा, श्री कृष्ण भंगवान से संबन दित है, बस यहां पे तो यही है, और जजजर के थोड़े जज़र एक पहला मेला फोली का मेला जजर में बहुत इंपडेंटट इंपडेंट जगह है, दुलहेडा जगह पर लगे रहे है, दुबलदन माजरा भी है, दुलहेडा स्थान है यहां पे उस पर लगता है, बस इतना याँ अधर ना, भिमेश्वरी देवी, माता से संबंदित है भुमेश्वरी देवी का मेला लगता है यहापे और यह मेला लगेगा आपका बेरी में बेरी वाली जो माता है न वहाँ लगता है ब्रश में दो बार चैत्रो रासाट में लगता है यह यह याद रखेगा बाबा गरीब दास का मेला बाबा गरीब दास का जो मेला लगेगा ये लगेगा भई दूभल्दन माजरा हो रेंग स्विय जजर में बाड़सा जजर ये दूभल्दन में लगता है दूभल्दन माजरा नामक जगे पर इसके बाद में हमारा श्याम जी का मेला एक सेटिंग, ये गलत हो गया ये जज़ज़ के छुडानी में है ये है छुडानी में और ये है दूबलधन में दूबलधन माजरा में है ये यहाँ पे चोटे वचों का मुंडन होता है और ये पागूल के शुकलपक्ष की दुआदशी को मनाया जाता है फिर है आपका गोगा नॉमी का मेला देखो किकनी जगे है ये मेला ये हर जगे लगता होगा गोगा नॉमी मेला ये जज़जर में एक जगे है बागली वहाँ पे लगता है यह थे आपके पूरे मेले, मेरे खाल से एप गंटे की इसको और पहले वाली क्लास्न को मला के टॉटल एफ गंटे की ऐगा लेकिन यहां पे इंवेल्व है, इंकल्यूड किया गया है, हर मेले को चाहे बढ़ाए बढ़ाएब एक प्रोस्पेक्टिव के अब यूके जो जादा बार पूछा गया उसको हम अच्छे से करेंगे प्रॉमिनेंट वे में रखेंगे और जो कम पूछा गया है लेस इंपोर्टेंट है उसको सेकेंट्री में वीडियो कैसा लगा है जरूर बताएगा और वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो मच और प्लीज कमेंट करेगा थैंक्यू